All right, hello everyone, welcome to this new video. And बहुत बड़ा फॉल दे दिया मार्केट ने आज। हम लोगों ने फॉल की बात तो करी थी, बट इतना ज्यादा बड़ा फॉल आएगा ये एक्सपेक्ट नहीं करा था। नेवर माइंड, मार्केट हमेशा सरप्राइज करता रहता है हम लोगों को। But before we start today's analysis, मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं। आज जो भी हुआ, प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ, ब्रेक इवन हुआ, does not matter. What matters is the coming future, the coming weeks, the coming months. अब आपको आने वाली वीक में अगर banknifty nifty में अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है तो कंपल्शन नहीं है ट्रेड करने का। प्रिजर्व योर कैपिटल, अपने मेंटल स्ट्रेंथ को बनाए रखो, साइकोलॉजी को बिल्ड करो एंड रोज रोज ट्रेड करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मार्केट एक काफी बड़ी रेंज में आ गया है। I just start analysing now, so without wasting any time let's get started. है nifty की बाय the way मैंने आज इंस्टाग्राम uh, पे एक आप लोगों से पूछा था कौन से स्टॉक्स आप चाहते हो एनालाइज करने के लिए, तो टाटा पावर एंड आयशर मोटर्स, ये दो स्टॉक्स मैंने इंस्टाग्राम से लिए हैं जो मेरे स्टूडेंट्स चाहते थे मैं एनालाइज करूं। तो ये दो स्टॉक्स मेरे स्टूडेंट्स के कहने पर मैं एनालाइज कर रहा हूं। तो अगर आप भी कुछ ऐसा पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो please follow us on Instagram, link आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं analysis guys. By the way 1.5x पे आप करके वीडियो को देखो, ज्यादा जल्दी देख पाओगे, plus it would be better, time बचेगा आपका। ठीक है, स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले वन आवर टाइम फ्रेम पर आके देखते हैं तो nifty ने काफी इंपॉर्टेंट जोन से आज सडनली रिवर्सल लिया। इतनी बड़ी बियरिश एनगल्फिंग कैंडल के बाद, दैट टू ओपन हाई की कैंडल थी, no one expected that the market will fall. इस तरीके से no one expected that the market will rise. ये जो open open equals to high की कैंडल बनी, इसके बाद किसी ने एक्सपेक्ट नहीं करा था that the market will rise, but अचानक से ऊपर की साइड का मूवमेंट आया। I I try to explain you ये क्यों हुआ। तो वापस से अगर हम एक बार डेली टाइम फ्रेम पर आकर चेक करते हैं, over here it is clearly visible. Just a minute guys, ये ड्राइंग्स रिमूव करना बहुत जरूरी है, अदरवाइज कंफ्यूजन होगा। ऑल राइट, तो डेली टाइम फ्रेम पर इट इज क्लियरली विजिबल, यहां पर एक काफी अच्छी रेंज है। नाउ एक तो मैं इस रेंज की बात कर रहा हूं, this range, okay, almost 1.7% की रेंज है 283 पॉइंट्स की, एंड यहाँ पर मार्केट ऑलमोस्ट 14 डेज तक, 14 डेज तक मार्केट इस रेंज के अंदर रहा था एंड अभी फिर से उस रेंज के अंदर आ गया है। आज का हाई और आज का लो दोनों इस रेंज के ऑलमोस्ट बीच में पड़ रहे हैं, राइट। बाय द वे ये जो गैप की हम लोगों ने लास्ट market analysis में बात करी थी, ये गैप भी आज फिल हो गया है। सो कॉन्ग्रेचुलेशन जिन्होंने शॉर्ट करा था मार्केट, अच्छा प्रॉफिट आप लोगों ने कमाया होगा। नाउ ओवर हियर एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन से भी मार्केट ने सपोर्ट लिया। What I am want to say is clearly बोलूं तो market can be sideways. Usually आपने नोटिस किया होगा जब इस टाइप की कैंडल बनती है, जब मार्केट विक भी बना देता है एंड ऊपर की तरफ एक बड़ी बॉडी भी बना देता है, तो next day market gap up या गैप डाउन या मोस्टली फ्लैट ओपन होता है। और फिर इनसाइड कैंडल नाम की एक चीज होती है जिसको हम कहते हैं, एक बड़ी कैंडल होती है, उसके बाद छोटी छोटी को तीन चार कैंडल्स बनती है। जैसा आप देख सकते हो आ, कुछ यहाँ पर भी कुछ उस टाइप का ही हुआ था, बट या ये परफेक्ट नहीं है, बट हाँ थोड़ा सा हुआ है यहाँ पर भी।
उस टाइप की एक सिचुएशन यहाँ पर बन जाती है। तो what I am expecting is कि कल मार्केट बहुत ज्यादा गैप अप ना बहुत ज्यादा गैप डाउन ओपन हो, इस रेंज के बीच में ही ओपन होगा, इस आज वाली कैंडल के हाई और आज वाली कैंडल के लो के बीच में, and maybe market can go sideways. अगर आप लोग जानना चाहते हो ये रेंज क्या है तो I would just suggest you to take a screenshot. इस पूरी रेंज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। अ, 16839 से मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ, नो इश्यूज। अ, 16839 से, अ, this is 16698, 16698। So almost you can say, uh, 140, 150 points के आसपास की ये रेंज है जिसके बीच में मार्केट कंसोलिडेट कर सकता है in this week. In this week नहीं तो कल तो ये रेंज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाली है। जब तक इस रेंज को ब्रेक नहीं कर देता मार्केट, अप साइड की मैं बात कर रहा हूँ, ये सिर्फ अप साइड का जोन है सप्लाई का, या मैं पूरी रेंज की बात नहीं कर रहा हूँ, this is just the supply zone. जब तक इसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग नहीं मिलती है आप लोग बाय नहीं करोगे, एंड स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग 15 मिनट टाइम फ्रेम पर होनी चाहिए। देन डाउन साइड में आते हैं, तो डाउन साइड में यार अगेन एक काफी ही ज्यादा important, just a minute I will just remove all this, alright. तो नीचे की तरफ काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक ये वाला जोन है जहां पे दो कंसेक्यूटिव कैंडल्स, लगातार तो नहीं बट हाँ दो इंडिविजुअल कैंडल्स बहुत छोटी सी विक बनाकर ऊपर की तरफ का मूवमेंट दिया एंड अगले दिन गैप अप एंड देन बड़ी रैली स्टार्ट करी। You can say that this is a pull back level जहां से मार्केट ने इस टाइप का एक, अ, इंपल्स वेव नया स्टार्ट करा है, राइट। तो ये ट्रेंड के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। दिस शोज कि इस जोन में काफी सारे इन्वेस्टर्स, काफी सारे बायर्स बैठे हैं जो मार्केट के इस लेवल पे आने का ही वेट करते हैं और वहां से भागता है मार्केट। सेम आज हुआ है, जैसा मैंने आपको बोला कि सडनली जो इतना बड़ा मूवमेंट है उसका रीजन क्या था, तो ये वही कुछ जोन आ गया है। This zone is from sixteen hundred, uh, 16,411 and 16,350। तो ये सोलह छह सौ, uh, सोलह छह सौ पंद्रह से सोलह छह सौ, uh, नहीं, सोलह तीन सौ पचास, सिक्सटीन, uh, फोर हंड्रेड इलेवन से सिक्सटीन थ्री फिफ्टी, ये रेंज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट डिमांड जोन की तरह आपके एक्ट करेगी। अगेन मैं बोल रहा हूं, जैसा मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था, अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है तो जरूरी नहीं है हम लोग हर दिन ट्रेड करें, राइट। अगर मार्केट इसके बीच में साइडवेज हो जाता है, I would suggest option seller हो, बहुत अच्छी बात है, प्रीमियम बहुत बढ़ गए हैं अभी। जैसे जैसे मार्केट थोड़ा स्टेबल साइडवेज होगा, ये प्रीमियम नीचे आएंगे एंड देन आपको थोड़ा उसका भी पैसा मिलेगा। प्लस अगर मार्केट इस रेंज में रहता है, जैसा मेरा, अ, आइडिया मेरे को थोड़ा सा लग रहा है कि हो सकता है थोड़ा साइडवेज रहे अगर नीचे की तरफ नहीं जाता है तो, तो आप लोग इनके ऊपर के और इस लेवल के नीचे के कॉल्स को, पुट्स को सेल कर सकते हो। लाइक 16,000 का पुट सेल कर सकते हो एंड इसके ऊपर की बात करूँ तो 17,200 का आप कॉल सेल कर सकते हो। That is completely your decision, but that is just an idea. तो अगर इस रेंज में मार्केट रह जाता है तो कल जरूरत नहीं है ट्रेड करने की, let the market be, let the market get stable, फिर थोड़ा कंसोलिडेशन करेगा, फिर ब्रेकआउट आएगा, that is the time to trade. Okay, जैसे हम लोगों ने यहाँ पर बोला था, अभी 2 दिन रुक जाओ, उसके अगले दिन देखो इतनी बड़ी रेड कैंडल बनी। सो जस्ट वेट, कल अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती कोई दिक्कत नहीं है, वेट करेंगे पूरे वीक, ठीक है। तो ये रेंज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपकी, ये पहला तो ये जोन एंड देन दूसरा ये जोन, इसके बीच में मार्केट साइडवेज जा सकता है इन द कमिंग वीक।
कमिंग टू banknifty, अब यहाँ पे और भी ज्यादा बेटर साइडवेज होने के चांसेस हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन से चार बार मार्केट जो है इसको सपोर्ट, इसको रेजिस्टेंस और इसको सपोर्ट की तरह मान के लिटरली यहाँ पर, अ, 23 days almost a week, then again over here, uh, almost, sorry यहाँ तो ऑलमोस्ट अ मंथ एंड यहाँ पे ऑलमोस्ट 2 वीक्स, 15 दिन। तो ये जो पूरी जोन है, ये जो पूरा जोन है काफी ज्यादा यू कैन से इसके ऊपर से सेलिंग भी आती है, नीचे से बाइंग भी आती है। तो banknifty के लिए रेंज बाउंड होना ज्यादा, अ, यू कैन से प्रिडिक्टेबल रहेगा, क्योंकि banknifty बीचों बीच ऑलमोस्ट बंद हुआ है जोन के। कल कितना ही ज्यादा ऊपर गैप अप ओपन हो जाए, मेरे को नहीं लगता इसके ऊपर गैप अप ओपन हो सकता है या इसके नीचे गैप डाउन ओपन हो सकता है। तो अगर मार्केट कल फ्लैट या फिर थोड़ा सा ही इस कैंडल के अंदर अंदर ओपन होता है, बहुत चांसेस है इनसाइड कैंडल बनाए, 2 से 3 दिन ये साइडवेज रहे, देन एक्सपायरी के दिन बड़ा मूवमेंट दे दे। जो भी होगा this high and this low, Monday की कैंडल, आज की कैंडल का लो और आज की कैंडल का हाई, आप कभी भी देख रहे हो उसको, थर्सडे को देख रहे हो, वेंसडे को देख रहे हो, याद रखना ट्वेंटी दिसंबर का हाई और ट्वेंटी दिसंबर का लो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है nifty और banknifty दोनों के लिए। Now this view was for people जो कि, uh, you know 1 वीक का ट्रेड लेते हैं या थोड़ा लॉन्ग टर्म व्यू जानना चाहते हैं। अगर मैं इंट्राडे की बात करता हूँ तो इंट्राडे में आप लोग बाय कर सकते हो। नाउ हियर कंप्लीटली पूरी बात सुनना, उसके पहले खुश मत होना कि सर बुलिश हो जाएगा मार्केट, नहीं। 38% के रिट्रेसमेंट लेवल पर आकर मार्केट आज शूटिंग स्टार बनाकर बंद हुआ है। क्या शो करता है ये? That towards the end market भले ही बुलिश गया हो, लेकिन एक और ये दो, दो कैंडल्स लगातार, दो कैंडल्स रिजेक्शन कैंडल की तरह बंद हुई है। Last candle of the day was a shooting star. This shows कि एंड ऑफ द डे के 15 मिनट में जितना मार्केट ऊपर गया ऊपर से उतना ही सेलिंग प्रेशर लेकर नीचे आके बंद हुआ है। राइट नाउ अगर कल बाय चांस मार्केट ये लेवल के ऊपर ओपन होता है, लेट्स से यहाँ पर ओपन होता है या ये लेवल के नीचे ओपन होता है, जस्ट वेट, अगर यहाँ से ऊपर आना चालू करता है एंड इसको ब्रेक कर देता है, इस जोन को ब्रेक कर देता है which is the 50% level of retracement, तो आप लॉन्ग जाओगे। याद रखना क्लोजिंग जहाँ पर हुई है, क्लोजिंग कैंडल का हाई जो है विच इज, uh, 34518, इसके ब्रेकआउट का वेट जरूर करना। I am so sorry, just a minute. इसके ब्रेकआउट का वेट जरूर करना अगर आपको बाय करना है। देन यहाँ से टारगेट हालाँकि छोटा है 100 पॉइंट्स का, बट अगर इसको nifty ने सपोर्ट करा, क्योंकि nifty में आज बुलिश मूवमेंट ज्यादा आया था, right, just a minute, I will tell you what to do. अगर nifty ने यहाँ पर, अगर nifty ने यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक कर दिया 16676 एंड banknifty ने वहाँ पर, अ, thirty five, thirty four five one two को ब्रेक कर दिया, दोनों में अगर एक साथ ब्रेकआउट आ जाए पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर, तब मैं बोलूँगा कि मार्केट रेंज के इस हाई को टच करने आएगा। इस टाइप का एक अच्छा मूवमेंट आप कैच कर पाओगे, ठीक है। और याद रखना banknifty दोनों डायरेक्शन में तेज जाता है, ऊपर भी तेज जाता है नीचे भी तेज जाता है, लेकिन nifty कंपैरेटिवली बुलिश ज्यादा है, तो बाय करना आप nifty के अंदर। Okay, <clears throat> all right guys, so या so sorry for the dog यार, वो बार्क कर रहा था, बट नेवर माइंड। अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर क्लोज कर देता है nifty के अंदर, तो आप लॉन्ग जाना और यहाँ का टारगेट ले लेना, ओपन हाई की जो आज की कैंडल बनी थी, आज के डे का हाई का, यहाँ से फिर वो हो सकता है शूटिंग स्टार वगैरह बना करके रिवर्स करने की कोशिश भी करे। सेकंड केस आता है सेल कहाँ का, सेल कहाँ पर करना है सर? सेल करना है अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है बाय एनी चांस, जो मेरे को लग नहीं रहा लुकिंग एट एसजीएक्स nifty, होने को कुछ भी हो सकता है यार, शेयर मार्केट है, बट हाँ ठीक है, थोड़ा गैप अप गैप डाउन, थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी रहेगी, बट अगर इन दोनों लेवल्स के बीच में ओपन होता है कल nifty, ये दोनों लेवल्स आप अपने चार्ट पर बना लेना, फिर रिट्रेसमेंट अप्लाई करना नहीं आता है तो यहाँ आई बटन पे क्लिक करके वीडियो देखना बहुत पसंद आएगा। अगर यहाँ से ब्रेकडाउन देता है मार्केट इस रेंज में ओपन होकर, this is the point where you should sell. यहाँ से ये टारगेट वन एंड ये टारगेट टू, ये दो टारगेट आपको फॉर श्योर मिल जाएँगे इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए या स्कैल्पर्स के लिए, ठीक है। अब अगर ये इसको तोड़ देता है और पंद्रह मिनट पे इसके नीचे बंद हो जाता है, सेलिंग आपको कहाँ करनी है? banknifty के अंदर। तो banknifty अगर लाइक nifty इस रेंज में ओपन होना चाहिए एंड then banknifty पर आकर के आपको क्या चेक करना है, banknifty पे आकर के आपको चेक करना है, just a minute, banknifty पर आकर आपको चेक करना है that market breaks this level now, this level market breaks, इसको ब्रेक करेगा, ये सीधा आपको टारगेट देगा मार्केट। यहाँ पर एक छोटा आप, अ, लगा सकते हो ट्रेलिंग टारगेट। जैसे ही मार्केट इसके नीचे क्लोजिंग दे दे, अगर कल on Monday by any Tuesday by any chance, तो आपको एक काफी अच्छा नीचे का बड़ा टारगेट मिल सकता है, तो आप इसको होल्ड भी कर सकते हो। तो I am just saying that NRML में इस ट्रेड को आप करना, uh, मतलब, uh, कैश एंड कैरी बोल सकते हो, whatever you want to call it, आप इसको बोल सकते हो। अगले दिन की होल्ड करने लायक पोजीशन आपकी रहे अगर मार्केट इसके नीचे बंद होता है तो, ठीक है। ये दो, अ, आपको मैंने बता दिया किस तरीके से आपको बाय भी कर सकते हो, सेल भी कर सकते हो। हालाँकि चांसेस थोड़े कम है, हो सकता है मार्केट साइडवेज रहे, तो बहुत केयरफुली ट्रेड करना। अब आ जाते हैं हम इक्विटी के ऊपर, ऐसे स्टॉक्स जो मैंने कुछ चेक करे हुए हैं, कुछ स्टॉक्स जो मैंने निकाले हुए हैं आप लोगों के लिए। तो the first stocks that come to comes to my watch list is Mindtree. Perfect head and shoulder pattern यहाँ पर बन रहा है, ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट देकर बंद हुआ मार्केट एंड एक important support zone, demand zone, whatever you want to call it, यहाँ की, यहाँ पर आके एक लो बनाया। अब आपका एक्शन प्लान क्या है, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर आके बताता हूँ इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए। यहाँ पर एक ना छोटी सी, अ, ट्रेंड लाइन ये बन रही है, बहुत ज्यादा छोटी ट्रेंड लाइन है बट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये ट्रेंड लाइन, ठीक है। ये एक पैटर्न सा बन रहा है यहाँ पे। अब इसको ऊपर ही ऑब्वियसली इस, इस, अ, इस रेंज के बाहर ही ओपन होगा, but this comes, comes out to be the range of the market. अगर ये लेवल, uh, विच इज, uh, रफली फोर थ्री सिक्स फाइव, या 4370 मान लो, 4370 एंड four two three, four two four zero, four two four zero, four three seven zero से 4240, ये रेंज के बीच में मार्केट ओपन होता है, जिस भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट देता है आप उस डायरेक्शन का ट्रेड इजीली ले सकते हो। अपसाइड में अगर ब्रेकआउट देता है तो आपको इस लेवल का टारगेट लगाना है, मतलब four three four, uh, four three seven zero से आपका टारगेट रहेगा 4400, ऑलमोस्ट 0.7% का टारगेट रहेगा। इसके नीचे अगर ब्रेकडाउन देता है 4240 के नीचे तो आपको काफी बड़ा टारगेट मिलेगा। 15 मिनट टाइम फ्रेम की यहाँ बात कर रहा हूँ, बड़ी क्लोजिंग आनी चाहिए, अच्छी रेड कैंडल। यहाँ से अगर नीचे की तरफ आता है तो आपको अपना स्विंग सेल कर सकते हो आप, ये आपको टारगेट मिलेगा 4184 का, ठीक है। तो 4240 से 4184 का एक अच्छा बियरिश टारगेट आपको यहाँ से almost you can say 2% के आसपास का यहाँ पर टारगेट आपको मिल सकता है। Coming to Tata Power, now this stock was requested by student, एक स्टूडेंट ने रिक्वेस्ट करा था, that is I am analysing this. तो टाटा पावर के अंदर गाइज, uh, मैं नहीं बोलूँगा कोई बहुत खास सेटअप बन रहा है, बट हाँ जो भी है मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। यहाँ से एक ट्रेंड लाइन आ रही है जो बहुत ज्यादा परफेक्ट नहीं है, यू कैन सी यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेशन हुआ एंड देन अच्छी बात है, ये तो एक अच्छा सेटअप है। बट ओवर हियर मार्केट ने फिर से इस ट्रेंड लाइन पर आकर, जो कि एक काफी ज्यादा रेड कैंडल, अच्छी, अ, तरीके की रेड कैंडल बना करके मार्केट ने क्लोजिंग दी है। If tomorrow morning market in the first half breaks this level, इसके नीचे आकर क्लोजिंग देता है, आप सेल करना, आपका स्ट्रेट टारगेट ये लेवल का रह सकता है। अगर ऊपर की तरफ बात करता हूं तो जैसे ही आज का हाई ब्रेक होता है, आज का हाई ब्रेक होता है तो कल आप बाय कर सकते हो एंड ये टारगेट आप लगा सकते हो 215 का। तो this is almost, this must be more than 1%, 1.5% के आसपास का ये टारगेट है। नीचे की तरफ भी सेम है, 1.5 से 1.6% का टारगेट आपको मिल जाएगा। डेली टाइम फ्रेम पर इसका बड़ा व्यू अगर मैं देखता हूँ तो सबसे पहले तो ये लेवल्स को मैं रिमूव कर देता हूँ एक बार। All right, so over here daily time frame पर क्लियरली विजिबल है यार कि मार्केट ने आज अपनी ऑलमोस्ट पिछले 2 महीने से सबसे ज्यादा लोएस्ट क्लोजिंग दी है। 2 महीने से मार्केट इस लेवल को ब्रेक नहीं कर रहा था, इसके नीचे आज 2 महीने बाद क्लोजिंग, या ओपन हुआ था क्लोज नहीं हुआ था, क्लोज इसके ऊपर ही हुआ था। तो आज 2 महीने बाद ऑलमोस्ट मार्केट ने इस लेवल के नीचे क्लोजिंग दी है। That too you can say a pin bar candle, या फिर आप बोल सकते हो हैमर कैंडल की तरह इसने आज क्लोजिंग यहाँ पर दी है। अगर ये ओवरऑल स्विंग के हिसाब से मैं इसका सेटअप बताता हूँ तो इफ इट ब्रेक्स डाउन, यहाँ से वीकली टाइम फ्रेम पर एक ब्रेकडाउन देता है तो आप लोग यहाँ पर सेल करोगे एंड ये लेवल का टारगेट लगा दोगे। तो this is a big target, ये कोई छोटा मोटा नहीं है, अच्छा एक टारगेट यहाँ पर है 5% के, 6%, 7% का बहुत शानदार टारगेट आपका हिट हो सकता है। तो this is my analysis for, uh, Tata Power. Long यहाँ पर जाएँगे 236 के ऊपर, अदरवाइज बाय नहीं करेंगे। 236 भी नहीं, थोड़ा सा ऊपर लगा देना, 238 के ऊपर आप लॉन्ग जाओगे। कमिंग टू आयशर मोटर्स, ये दूसरा स्टॉक है जो एक स्टूडेंट ने रिक्वेस्ट करा था। बहुत सिंपल एनालिसिस है इसका, अच्छा खासा यहाँ पर, अ, जो है आप देख सकते हो सपोर्ट जोन है। अब यहाँ पर क्या है, ये कम टेस्ट हुआ है तो चांस है कि ये यहाँ से पलटी ले ले।
तो बी वेरी केयरफुल। अगर ये ऊपर की तरफ आता है इमीडिएटली बाय नहीं करेंगे, हम बाय करेंगे इस जोन के ऊपर। तो आप इस जोन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए प्लीज, अ, 2557 से, अ, 2544, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट डिमांड जोन है। अगर मैं इसको स्ट्रेच करके दिखाता हूँ पीछे की तरफ तो आप देख पा रहे होगे कि ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एरिया ऑफ इंटरेस्ट है। यहाँ से मार्केट में सप्लाई भी आता है, डिमांड भी आता है, डिपेंडिंग अपॉन प्राइस कहाँ से अप्रोच कर रहा है। यहाँ पर यहाँ से एक यू कैन से डब्ल्यू बन सकता है एंड मार्केट ऊपर भी जा सकता है, बट हम लोग अजम्पशंस में नहीं रहेंगे। जो भी होता है, यहाँ से ब्रेकआउट आता है तो बाय करेंगे, नीचे ब्रेकआउट आता है तो सेल करके ये लो का टारगेट लेंगे। अगर इस लो पर आकर रिवर्सल शो होता है, एग्जिट कर देना, पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर देना एंड डोंट वेट। वो हो सकता है बहुत तेजी से ऊपर चला जाए और ज्यादा ही ऊपर चला जाए फिर एक ही दिन में बड़ी विक बना करके। Alright, so thank you so much for watching. Make sure you subscribe to the channel guys. Instagram पे जरूर फॉलो करना ताकि आप लोग भी ऐसे, अ, चीजों में पार्टिसिपेट कर पाओ। एंड, uh, फिर मिलते हैं। आई थिंक एक्सपायरी के दिन मैं लाइव ट्रेडिंग करने आ रहा हूँ। So if you are a new viewer please subscribe to the channel. And this is Divyam Parashar signing off from Jaipur. Take care, bye bye.